Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट History का lecture video लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारे 8th standard के लिए History सब्जेक्ट का, जो हमने एक न्यू चैप्टर की ऑलरेडी शुरुआत की थी दोस्तों, जिसका नाम है chapter number 8 civil disobedience movement. तो आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर 3 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। तो दोस्तों, आपको जस्ट याद दिलाने की कोशिश करूंगा कि इसके पहले हमने दो लेक्चर ऑलरेडी कंप्लीट किया हुआ है, जिसमें हमने क्या डिस्कस किया था वो आपको मैं याद दिलाता हूं। तो हमने ये चैप्टर की शुरुआत की थी civil dis Obedience Movement की, जिसमें हमने देखा था किस प्रकार महात्मा गांधी जो थे उन्होंने सत्याग्रह की शुरुआत की थी, और सत्याग्रह के ऊपर बहुत सारी चीजें ऑलरेडी हमने डिस्कस की थी। तो उसमें हमने देखा था सॉल्ट सत्याग्रह के वजह से किस प्रकार महात्मा गांधी को जेल तक में डाल दिया गया था। फिर उसके बाद बहुत सारे सत्याग्रह हुआ, पेशावर सत्याग्रह किया गया, उसके बाद सोलापुर सत्याग्रह किया, एंड उसके बाद बहुत सारे ऐसे लोग थे जिन्होंने अपना सैक्रिफाइस किया, लाइफ को सैक्रिफाइस किया, जिसमें से एक थे बाबू गेनू। आपको पता ही होगा, उनका स्टोरी मैंने लेक्चर नंबर 2 में डिस्कस किया हुआ है, किस प्रकार उन, उनके ऊपर गाड़ी चढ़ा दी गई थी, ठीक है ना, एक ट्रक लॉरी उसके ऊपर चढ़ा के उसको मार दिया गया था। तो वो क्यों सैक्रिफाइस किया था, ये सब चीज हमने डिस्कस किया हुआ है। तो प्लीज जाओ, अगर आपने लेक्चर्स नहीं देखे इसके पहले के तो जाओ चेकआउट कर लो, बहुत ही अच्छे तरीके से हमने एक्सप्लेन किया है। और आज हम न्यू चैप्टर की, I mean to say new topic की शुरुआत करने वाले हैं उसके आगे का, ठीक है ना। तो हम लोग वो सब चीज डिस्कस करेंगे। लेकिन एक और चीज आपको मैं बताना चाहूंगा कि आप जानते हैं कि हमने प्लेलिस्ट को अपडेट किया हुआ है। प्लेलिस्ट में आप चेक करो जाके तो आपको पता चलेगा कि seventh eight nine tenth standard के पूरे, अ, जो सब्जेक्ट्स होते हैं, साइंस एंड मैथ्स सब्जेक्ट, ये दो सब्जेक्ट तो पूरे 100% आपके पूरे चैप्टर्स कंप्लीट करके रखे हुए हैं, वीडियोस अपलोड करके रखे हुए हैं। तो प्लीज जाओ अच्छे से पढ़ाई करो। इलेवंथ स्टैंडर्ड के भी बहुत सारे वीडियोस है तो आप उनको भी बता सकते हो, आपके कोई फ्रेंड वगैरह होंगे तो उनको भी बता सकते हो कि कंटिन्यूस lecture videos आ रहे हैं, तो प्लीज इन्फॉर्म करो, अच्छे से पढ़ाई जो है दोस्तों करो, क्योंकि यार मेरा एक आपसे सपना यही है कि यार अपने लाइफ में आप लोग आगे बढ़ो, बहुत अच्छी तरीके से आगे बढ़ो, बस यही तो चाहता हूँ दोस्तों, ठीक है। तो वो चीज़ जरूर से कर लेना। एंड साथ ही में अगर आपने हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो जरूर से कर लेना, हम वहाँ पे भी बीच बीच में लाइव सेशन रखते हैं ताकि आपको, अ, अच्छा लगेगा और हमसे आप इंटरेक्ट कर सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अच्छे से फॉलो कर लेना, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। तो सबसे पहले आज हमें पढ़ना क्या है, टॉपिक क्या है हमारा। हमारा सबसे पहला टॉपिक है, है दोस्तों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस। ये है क्या राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस? क्या होता है राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस? तो ये कॉन्फ्रेंस, ये जो वर्ड है, ये आपका इतना तो समझ में आ गया होगा कि आप 8th standard में हो, इंग्लिश मीडियम से पढ़ाई करते हो, या फिर चलो हिंदी मराठी मीडियम से भी होंगे, कोई परेशानी नहीं है। लेकिन कॉन्फ्रेंस ये जो वर्ड है इसका मतलब सभी लोग जानते होंगे। कॉन्फ्रेंस का मतलब क्या होता है कि हम एक साथ मिलके बहुत सारे लोग कुछ डिसीजन ले, कुछ बातें करें, कुछ, अ, मुद्दा करें, इन शॉर्ट मीटिंग लेना, उसको बोलते हैं हम लोग कॉन्फ्रेंस। जैसे हम लोग कॉल पे भी कॉन्फ्रेंस करते हैं, दो तीन लोग को एक साथ कनेक्ट कर लिया, हम लोग बोलते हैं ना कॉन्फ्रेंस कॉल चल रहा है। तो कॉन्फ्रेंस कॉल्स मतलब तीन चार दोस्त लोग हैं साथ में मिलकर बात कर रहे हैं। तो सेम उसी प्रकार कुछ इंपॉर्टेंट मुद्दे के ऊपर जब डिस्कशन होता है कुछ, अ, मेंबर्स के प्रेजेंस में, बहुत सारे मेंबर्स है उसमें, तो उसको हम लोग कॉन्फ्रेंस बोलते हैं। तो लेकिन राउंड टेबल क्या है, गोल सा टेबल होगा, ठीक है ना। राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस मतलब क्या होगा, एक गोल सा टेबल होगा, लेकिन यहाँ पे मुद्दा कुछ और है। यहाँ पे ऑब्वियसली एक टेबल है ऑब्वियसली कॉन्फ्रेंस करने के लिए, लेकिन यहाँ पे मुद्दा क्या है, जैसे कि हम सभी जानते हैं दोस्तों, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस एक, एक, एक ऐसा कॉन्फ्रेंस था जिसमें बहुत सारे एक्टिव मेंबर्स का पार्टिसिपेशन हुआ था। तो एक टाइम था जब ब्रिटिश के जो प्राइम मिनिस्टर थे, जिनका नाम था दोस्तों रामसे मैकडोनल्ड, ठीक है ना, ये, ये मैं मेंशन करूंगा यहाँ पे, ठीक है ना, ये आपको कुछ फिल इन द ब्लैंक्स वगैरह में पूछ सकता है एमसीक्यूज में। तो ब्रिटिश के जो प्राइम मिनिस्टर्स थे जिसका नाम था रामसे मैकडोनल्ड, ठीक है ना, मैकडोनल्ड इनका नाम था, ये नाम आप लोग याद रख लेना, हो सकता है एमसीक्यूज वगैरह में पूछ जाए। तो यहाँ पे जब civil dis Obedience Movement चल रहा था, ऑब्वियसली गांधी जी के नेतृत्व में ये civil dis Obedience Movement जो चल रहा था, तो जो कॉन्स्टिट्यूशनल इश्यू था इंडिया का वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुका था। एंड साथ में क्या होने लगा था कि बहुत ज़्यादा लोग जो है इस कॉन्स्टिट्यूशनल इश्यू के ऊपर अपनी नज़र बना के रखे थे। एंड बहुत सारे ऐसे लोग थे जिनको ये सब चीज़ पसंद भी नहीं आ रहा था। पहली बात कि कुछ इंडिया में या फिर इंडिया के लोग जो है वो आगे ना आए, इंडिया के लोग पीछे ही रहे, इस प्रकार का सोच बहुत ज़्यादा होने लगा था। तो ये पर्पस के दौरान क्या होने लगा कि जब हमारे देश में ये सब चीज चल रहा था तो कहीं ना कहीं ये जो प्राइम मिनिस्टर था जिसका नाम था रामसे मैकडोनल्ड, उन्होंने बोला कि हम क्या करेंगे, एक मीटिंग कंडक्ट करेंगे, कॉन्फ्रेंस कंडक्ट करेंगे। एंड वही कॉन्फ्रेंस का नाम उन्होंने रख दिया राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस। एक गोल सा टेबल रहेगा, उसमें दस लोग बैठेंगे, भाई बात करेंगे, भाई चर्चा करेंगे कि भाई कुछ डिसीजन लिया जाए, कुछ इंपॉर्टेंट डिस्कशन करके हम लोग एक डिसीजन ले लेंगे। इस प्रकार का जो है उन्होंने एक प्रस्ताव रखा लोगों के सामने, यानी जो मेंबर्स थे उनके सामने एक प्रस्ताव रखा कि हम इस प्रकार का डिस्कशन जो है करना चाहेंगे। और यही कॉन्फ्रेंस को राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस कहा गया था। और एक पीरियड था, एक वक्त था जिसका नाम, जिसका समय था 1930 से लेकर 1932, यानी 1930 से लेकर 1932 तक, दो साल का तीन साल का जो टाइम पीरियड था, इस दौरान ही ये सब चीज होना था। तो ये जो है तीन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो है वो ऑर्गेनाइज किए गए थे एक के बाद एक, यानी कि जो तीन साल का जो पीरियड था इसमें total three round table conference की तैयारी जो है कर ली गई थी, ठीक है। और ये किसके नेतृत्व में हो रहा था, British prime minister Ramsay MacDonald के नेतृत्व में ये सब चीजें हो रहा था। अब आता है पहला राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस। तो इसमें क्या हो गया कि राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस तो डिसाइड हो गया, चलो तीन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस करना है पीएम के नेतृत्व में, बाकी मेंबर्स अवेलेबल रहेंगे 1930 से लेकर 1932 तक। अब यहां पे आया पहला, यानी कि first round table, round table conference. तो चलो देखते हैं इसमें क्या हुआ। पहला जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुआ इसमें क्या डिस्कशन हुआ। तो अगर हम बात करें कि जो रामसे था, यानी मैकडोनल्ड जो हाँ, ब्रिटिश के प्राइम मिनिस्टर थे उस टाइम के यहाँ पे, वो उस राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के चेयरमैन बन गए, क्योंकि कोई तो एक मेन लीडर होना चाहिए। जब भी आप कोई मीटिंग करने जाते हो तो एक मेन लीडर होता है, जैसे कि आपने टीवी वगैरह में देखा होगा, ठीक है ना। तो एक आदमी मेन होता है जो लोगों को बुलाएगा, वेलकम करेगा, ऑर्डर देगा, ये सब करेगा, स्पीच देगा। तो चेयरमैन का कैटेगरी में कौन था, खुद प्राइम मिनिस्टर थे रामसे मैकडोनल्ड थे। और उन्होंने बहुत सारे जो रिप्रेजेंटेटिव्स थे, जो पार्लियामेंट के मेंबर्स थे या फिर जो मेन लीडर्स थे ना, वो इंग्लैंड से और इंडिया के दोनों ही रिप्रेजेंटे-, रिप्रेजेंटेटिव्स को क्या किया था, एक तरीके से बुलाया था और डिस्कशन करने की कोशिश की थी। तो उसमें इंडिया के कौन-कौन थे, वहां पे इंडिया के इंक्लूडेड थे डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर। आप सभी जानते हैं इनको, इनको तो आ, कोई इंट्रोडक्शन की जरूरत नहीं है।
ठीक है, डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर जी, ठीक है, ये एक व्यक्ति थे उस मीटिंग के अंदर, उस कॉन्फ्रेंस के अंदर। दूसरे जो थे वो थे सर तेज बहादुर सप्रू, ठीक है ना, तेज बहादुर सप्रू थे, तेज बहादुर सप्रू जी थे, ठीक है। उसके अलावा और कौन व्यक्ति थे वहां पे, बैरिस्टर जिन्ना, ठीक है ना, ये भी थे। यहां पे मैं नाम मेंशन कर दूंगा उनका, फिर हम लोग को आगे डिस्कस करना है। बैरिस्टर, ठीक है, जिन्ना, और भी ऐसे कुछ मेंबर्स थे, ठीक है ना। तो ये कुछ मेंबर्स के नेतृत्व में जैसे कि इंग्लैंड के कुछ लोगों को बुलाया गया था और इंडिया के ये इन मेंबर्स को जो है उस मीटिंग में, उस कॉन्फ्रेंस में शामिल होने का न्योता मिला था, ठीक है ना। तो कॉन्फ्रेंस वेयर डिस्कशन जो है वो नॉर्मली हो रहा था बहुत सारे ऐसे रिस्पॉन्सिबल टॉपिक्स के ऊपर, जैसे कि अगर एग्जांपल की बात करें यहाँ पे सेंट्रल लेवल पे गवर्नमेंट किस प्रकार फॉर्म करना है, एस्टैब्लिशमेंट कैसे करना है, फेडरल इंडिया का स्टेट कैसे निर्माण करना है, इंडिया को आजादी कैसे मिले, मतलब बहुत सारे ऐसी चीजों के ऊपर डिस्कशन जो है करने लगे। और political parties, different different political party को कैसे एस्टैब्लिश करना है खासकर इंडिया में, तो ये सब चीज के ऊपर जो है डिस्कशन हो रहा था, प्रिंसली स्टेट्स का पार्टिसिपेशन। अब नॉर्मली क्या हुआ, इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है इस मीटिंग के अंदर जो बुलाया गया था उनको, उन्होंने पार्टिसिपेट नहीं किया। किसने पार्टिसिपेट नहीं किया? जो उस टाइम का इंडिया का सबसे मेन, सबसे बड़ा पार्टी था, कौन? Indian National Congress. Congress आपको पता है बहुत पहले से ही ये पार्टी, तो कांग्रेस को इन्विटेशन था इस मीटिंग में शामिल होने का, इस कॉन्फ्रेंस में शामिल होने का, लेकिन इंडियन नेशनल कांग्रेस ने पार्टिसिपेट नहीं किया, नॉट पार्टिसिपेटेड। तो इसके वजह से क्या हुआ, जब इन्होंने पार्टिसिपेट नहीं किया तो यहां पे जो मैक जो मैकडोनल्ड थे, यानी कि जो प्राइम मिनिस्टर जो उस वक्त के चेयरमैन भी थे उस टाइम के, तो यहाँ पे उनको वो चीज़ अच्छा नहीं लगा और इंडियन नेशनल कांग्रेस जब पार्टिसिपेट नहीं किया तो उसके बहुत सारे रूमर्स आने लगे, डेलिबरेशंस होने लगे नाम यहाँ पे नॉर्मली। और अगर मेन कोई इंडिया का जो मेन रिप्रेजेंटेटिव है, इंडिया का सबसे मेन कौन था उधर पे, फेस कौन था इंडिया का, बड़े बड़े लीडर्स किस पार्टी में शामिल थे, इनमें ही थे। और जब ये खुद ये जब पार्टिसिपेट नहीं करेगा तो वो जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो हो रहा है वो क्या हो जाएगा, एक तरीके से मीनिंगलेस हो जाएगा। समझ जाओ कि जैसे कि कोई बहुत बड़ा क्या चल रहा है, कुछ फंक्शन चल रहा है, ठीक है, और उसमें बहुत बड़ा फंक्शन के टाइम जो मेन काम जिसको करना है वो है हमारे प्राइम मिनिस्टर, और प्राइम मिनिस्टर ही शामिल नहीं हो रहे। प्राइम मिनिस्टर बोलते हैं मैं नहीं आऊंगा भाई, ठीक है ना, तो वही नहीं आएंगे, तो उस कार्यक्रम का कुछ मीनिंग हुआ क्या? जो काम प्राइम मिनिस्टर को करना था वो हो पाया क्या नहीं हो पाया? तो समझ जाओ सेम इसी प्रकार ये जो मीटिंग थी, ये जो कॉन्फ्रेंस था, इसमें जब आईएनसी ने, इंडियन नेशनल कांग्रेस ने पार्टिसिपेट नहीं किया तो वो क्या हो गया, एक तरीके से मीनिंगलेस हो गया, ठीक है। अब यहां पे एक और चीज आया जिसका एक टॉपिक है जिसका नाम है दोस्तों गांधी इरविन पैक्ट। ये है क्या, इसको हम लोग डिस्कस करेंगे। गांधी जी के बारे में तो सब जानते हो गांधी कौन है, ठीक है, इरविन, इनके बारे में बताऊंगा मैं। पैक्ट, ठीक है, एक तरीके से एग्रीमेंट समझ लो, पैक्ट का मतलब एक तरीके से करार बोलते हैं ना हम लोग, एग्रीमेंट करना, साइन करना ट्रीटी के ऊपर। तो गांधी इरविन पैक्ट है क्या? तो नॉर्मली उस टाइम पे क्या हो गया कि जब ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर ने देखा यहां पे कि इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है पार्टिसिपेट करना चाहिए। होप था उसको, एक उम्मीद था कि इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है पार्टिसिपेट करेगा यहाँ पे। तो जो होप था तो उसने सोचा कि चलो फर्स्ट मीटिंग में नहीं हुआ तो कम से कम सेकंड जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस है इसमें होना चाहिए। तो यहाँ पे जब अपील मेड किया गया किसकी तरफ से, प्राइम मिनिस्टर जो मैकडोनल्ड थे उनकी तरफ से जब अपील किया गया, तो यहाँ पे जो महात्मा गांधी जो मेन व्यक्ति थे कहीं ना कहीं इंडियन नेशनल कांग्रेस में शामिल थे, तो उनको रिलीज करना पड़ा क्योंकि उस वक्त वो जेल में थे। तो महात्मा गांधी जी को क्या कर दिया यहाँ पे, रिलीज कर दिया गया। एंड साथ ही में कुछ और उनके साथ जो बड़े लीडर्स थे उनको भी साथ में प्रिजन से यानी जेल से उनको आजादी दे दी गई, ताकि ये जो इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है वो एक्टिवली पार्टिसिपेट कर सके इस कॉन्फ्रेंस के अंदर। ऐसा यहाँ पे पीएम ने ऑर्डर दे के रखा था, ब्रिटिश के पीएम ने। तो नॉर्मली क्या हुआ कि जो एक एटमॉस्फेयर है, एक वातावरण उस प्रकार का क्रिएट जो हुआ, तो यहाँ पे कांग्रेस जो थी वो पार्टिसिपेट करी एंड उसमें बहुत सारे मुद्दे के ऊपर डिस्कशन हुआ नॉर्मली, एंड कांग्रेस बहुत सारे इश्यूज के ऊपर फ्रीली डिस्कशन कर पाई। एंड उसके बाद क्या हुआ यहाँ पे, फिर कांग्रेस ने जब डिस्कशन कर लिया तो एक तरीके से एक एग्रीमेंट साइन हुआ किसके किसके बीच में, जो महात्मा गांधी थे और एक विसरॉय एरविन थे, ठीक है ना। ये एरविन कौन था, जिन्होंने एक तरीके से ऑर्डर दिया था कि महात्मा गांधी को क्या करना चाहिए, छोड़ देना चाहिए और साथ में जो बाकी के कैदी है उनको भी छोड़ देना चाहिए। तो ये जो गांधी और इरविन है इनके बीच में क्या साइन हुआ, एक पैक्ट साइन हुआ, एक तरीके से करार जो है आप बोल सकते हो वो साइन हुआ। एंड इसमें यही चीज को, ये जो करार जो साइन हुआ इस चीज को ही क्या बोलते हैं, गांधी इरविन पैक्ट कहा जाता है इस नाम से। एंड ये एक्ट, ये जो पैक्ट है इसके अकॉर्डिंग अगर बात करें, जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है इन्होंने एक एश्योरेंस दिया था, एक यहाँ पे लोगों को संभावना दी थी जो इंडियंस थे उनको, कि जो रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट है वो जो नॉर्मली है कॉन्स्टिट्यूशन में अडाप्ट किए जा सकते हैं, इस प्रकार का संभावना दिया था। एंड कॉन्सिक्वेंटली अगर हम बात करें इंडिया का जो नेशनल कांग्रेस है वो उसी के हिसाब से जो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट है, ये जो मूवमेंट चल रहा था उसको विड्रॉ कर ले, यानी कि हम आपके लिए कुछ फेडरल गवर्नमेंट सिस्टम का इंतजाम जो है करेंगे, रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट का इंतजाम करेंगे, लेकिन बदले में आपको ये जो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट है इसको यहाँ पे विड्रॉ करना पड़ेगा। एंड एग्जैक्टली ऐसा ही हुआ, ठीक है ना। और उसके लिए बहुत सारी चीजें हुए, फिर उसके बाद जाके सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो है इसकी शुरुआत की गई, ठीक है ना दोस्तों, समझ में आ रहा है। तो ये सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में क्या हुआ, क्या डिस्कशन हुआ, ये सभी चीज हम लोग डिस्कस करेंगे, लेकिन आज नहीं, हम लोग इसको डिस्कस करेंगे हमारे लेक्चर नंबर फोर में, ठीक है। तो आप लोग बस बने रहना हमारे साथ। तो आज का वीडियो दोस्तों इसी के साथ समाप्त करूंगा। एक क्विक छोटा सा मैं रिमाइंडर और छोटा सा मैं समरी देना चाहूंगा इस वीडियो का। तो सबसे पहले हमने डिस्कस क्या किया, क्या क्या हमने डिस्कस कर लिया है कि राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस क्या है, क्यों होना है, ये हमने डिस्कस कर लिया। पीएम जो थे उस वक्त के ब्रिटिश के रामसे मैकडोनल्ड, उन्होंने शुरुआत की थी 1930 से 1932 तक। ये तीन साल में तीन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस की जो है ऑर्गेनाइजेशन की गई, जिसमें पहला राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जब हुआ तो उसमें इन जो हमारे इंडियंस थे, डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर जी, तेज बहादुर सप्रू जी, उसके बाद बैरिस्टर जिन्ना जी, इनका पार्टिसिपेशन हुआ और भी कई मेंबर्स थे, लेकिन उसमें इंडियन नेशनल कांग्रेस जो मेन पार्टिसिपेशन होना चाहिए उन्होंने नहीं किया, जिसके वजह से वो मीनिंग लेस हो गया, जो मीटिंग था, जो कॉन्फ्रेंस था, मीनिंग लेस हो गया एक तरीके से। फिर आया यहाँ पे जो इरविन थे, विसरॉय जो इरविन थे, ठीक है ना, विसरॉय विसरॉय इरविन, ये जो व्यक्ति थे इनको छोड़ना पड़ा गांधी जी को। एंड इनके बीच में क्या हो गया, एक डील साइन हो गया, एक करार साइन हुआ, पैक्ट जिसको बोलते हैं, इसी को गांधी इरविन पैक्ट कहा जाता है। और उसके बाद बहुत सारी चीज हुई, civil dis Obedience Movement को विड्रॉ कर लिया गया। फिर सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुआ, लेकिन उसमें क्या हुआ ये हम बात करेंगे लेक्चर नंबर फोर में। तो इसी के साथ आज का जो वीडियो है मैं समाप्त करना चाहूंगा और उम्मीद करता हूं कि आज का वीडियो आपको थोड़ा एटलीस्ट समझ में आया होगा, बहुत सारी ऐसी चीजें जो आपको पता चली होगी, ठीक है। तो इसी के साथ वीडियो समाप्त होता है, जल्द आपके मिलेंगे नए वीडियो के साथ जिसमें हम लोग आगे की चीज डिस्कस करेंगे। तो आप लोगों को बस हमें कमेंट करके बताना है कि आपको ये वीडियो कैसा लगा है, अपनी राय और सजेशन जरूर से देना है। वीडियो अगर पसंद आया, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज ये वीडियो को दिल से लाइक कीजिएगा दोस्तों एंड शेयर जरूर से कर देना अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को, फटाफट से शेयर करो दोस्तों। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना, ताकि जब भी हम लोग फ्यूचर में कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.